NEET exam का क्या मतलब होता है और NEET exam में नीट की क्या फुल फॉर्म होती है, ये आज के इस वीडियो में सीख लेते हैं। नीट जो है वो एनटीए द्वारा ऑर्गेनाइज किया जाने वाला एग्ज़ाम होता है और एनटीए की फुल फॉर्म होती है नेशनल टेस्टिंग एजेंसी और नीट की फुल फॉर्म होती है national eligibility cum entrance test, यानी कि जो भी स्टूडेंट्स डॉक्टर बनना चाहते हैं, चाहे वो मेडिकल स्टूडेंट हों, चाहे डेंटल कोर्सेज करना चाहते हों, तो उन सबको नीट का एग्ज़ाम पहले देना पड़ता है। नीट के एग्ज़ाम में उनका जो स्कोर होता है उसी के हिसाब से उन्हें अलग अलग जो मेडिकल कॉलेजेस हैं उनमें एडमिशन मिलता है और उन्हीं के हिसाब से उनको अलग अलग कोर्सेज में एडमिशन मिलता है। यानी कि जैसे चाहे वो एमबीबीएस करना चाहें या फिर बीडीएस जो डेंटल सर्जरी के कोर्सेज होते हैं वो करना चाहें, तो उसके लिए आपको पहले नीट का एग्ज़ाम क्लियर करना पड़ता है। उसके हिसाब से ही आपको जो है कॉलेजेस अलॉट होते हैं और उन कॉलेजेस में फिर आप एडमिशन ले सकते हैं। तो डॉक्टर बनने के लिए जो एंट्रेंस टेस्ट होता है, अगर आम भाषा में बात करें तो उसको NEET exam कहते हैं और नीट की फुल फॉर्म होती है national eligibility cum entrance test. ये टेस्ट बारहवीं के बाद आपको, यानी कि बारहवीं यानी ट्वेल्थ क्लियर करने के बाद आप इस एग्ज़ाम को दे सकते हैं और ट्वेल्थ में आपके पास मेडिकल होना ज़रूरी है। मेडिकल का मतलब है फिजिक्स, केमिस्ट्री के साथ आपके पास बायोलॉजी होना ज़रूरी है। पीसीएम वाले जो स्टूडेंट होते हैं, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स वाले जो होते हैं, वो इस टेस्ट को नहीं दे सकते हैं। वो जेईई वाला टेस्ट देते हैं, यानी कि जो इंजीनियरिंग के लिए टेस्ट होता है।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।